हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? Pinkakinu kitchen में स्वागत है आपका। आज मैं आपके साथ दो अलग अलग प्रकार के पराठे की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो काफ़ी हेल्दी है और टिफ़िन के लिए तो एकदम बेस्ट रेसिपी है। बच्चों को भी आप इस तरह से सब्जियाँ खिला सकते हो। तो मैंने क्या किया है, यहाँ पे गाजर, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी को इस तरह से कटर में कट करके क्रश कर दिया है। फिर मैंने एक बड़ी प्याज ली थी, उसमें मैंने दो हरी मिर्च, लहसुन और अदरक को भी पीस लिया था। इसमें एक चम्मच मैंने dark Soya souce डाला है, थोड़ी काली मिर्च डाली है और इस तरह से Manchurian Masala जो मिक्स रेडीमेड आता है वो दो चम्मच लिया था। बेसिकली हम बना रहे हैं Manchurian Paratha, लेकिन काफ़ी हेल्दी तरीके से, बिना कॉर्नफ्लोर और मैदे के पराठे। अभी हम इसमें डालेंगे Schezwan sauce एक चम्मच और दो चम्मच मैंने डाला है ketchup. मसालों को हम अच्छे से सब्जियों में मिक्स कर देंगे, फिर स्वाद अनुसार इसमें नमक डालना है। स्पैचुला की मदद से पहले हम सारे मसालों को सब्जियों में इस तरह से मिक्स कर देंगे। नमक हमें लास्ट में ही डालना है ताकि सब्जियां सारी पानी छोड़ दे और उसके बाद हम इसमें चावल का आटा डालेंगे। मैंने यहाँ पे अभी एक कटोरी चावल का आटा लिया है और उसको अच्छे से पहले स्पैचुला में मिक्स कर दिया है। आप चावल के आटे से के साथ थोड़ा बेसन या फिर गेहूं का आटा भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पे सिर्फ चावल का आटा लिया है, पानी का हम बिल्कुल भी उपयोग नहीं करेंगे। और इस तरह से पहले हम सब्जियों के साथ मिक्स करेंगे, फिर जैसे हम लोट गूंथते हैं इस तरह से हाथों से टच करके हम देख लेंगे इसका टेक्सचर। अगर और ज़्यादा लिक्विड हो तो हम इसमें और फ्लोर ऐड करेंगे। आप चावल का आटा ऐड कर सकते हो, गेहूं का आटा ऐड कर सकते हो या फिर बेसन। तो मेरी ये कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। अब हम पराठे बनाएंगे। इसको बेलना नहीं है, सिर्फ इस तरह से चकले पे हमें कोई भी plastic लेकर इस पर थोड़ा सा oil लगाकर इसका बड़ा लुआ लेकर हमें इसको स्प्रेड कर देना है, राउंड शेप दे देना है और हाथों से इस तरह से दबाकर पराठे का शेप दे देना है। साइड में तवा भी गरम करने रख देना है मीडियम फ्लेम पे और हम इसको अभी सेकेंगे। दोनों साइड पे दो दो मिनट तक हमें इसको सेकना है और थोड़ा सा oil या घी लगाकर अच्छे से ये निकल जाएगा plastic में से, ये देखिए, और बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं ये तवे पे। और बहुत ही झटपट से हमारा Healthy Paratha रेडी है। ना मैंने इसमें मैदा यूज़ किया है, ना ही मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर यूज़ किया है। तो आप भी घर पे हेल्दी तरीके से Manchurian Parathe बना सकते हो, बच्चों को भी खिला सकते हो और टिफ़िन के लिए तो बेस्ट रेसिपी है। आपको ये recipe kesi lagi मुझे comment में ज़रूर से batana. अब बारी है दूसरे Healthy Parathe की। तो इस तरह से हमें पालक को धोकर अच्छे से बड़े-बड़े pieces में काट कर हमें मिक्सर ग्राइंड में ले लेना है। अदरक और लहसुन लेना है। फिर मैंने यहाँ पे काली मिर्च ली है और एक चम्मच जितना ज़ीरा लिया है। दो मैंने हरी मिर्च ली है और आधा ग्लास जितना पानी। ये सब हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे और उसकी अच्छी सी पेस्ट बना देंगे।
पालक का उपयोग किया है, यानी आयरन से भरपूर है ये Paratha. तो अगर आप वेजिटेरियन हो तो ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई करना। तो रेडी है हमारी पेस्ट। अब मैंने यहाँ पे लिया है दो कटोरी आटा। नॉर्मल आटा है जो हम रोटी के लिए यूज़ करते हैं। उसमें मैंने डाला है थोड़ा सा नमक और घी। मैं यहाँ बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैंने घी का उपयोग किया है, आप तेल का भी उपयोग कर सकते हो। दो चम्मच जितना घी डाला है और जो हमारी पेस्ट है पालक की, जो प्यूरी हमने बनाई है अभी मिक्सर में, उसी से हम लोट गूंदेंगे। तो दो कटोरी के लिए ये मैंने एग्जैक्ट प्यूरे बनाई है। अगर आपको कम पड़े तो आप थोड़ा पानी ऐड कर सकते हो। तो बस इस तरह से हमें थोड़ा और ग्रीस करने के लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच जितना घी डाला है और हमारा लोट रेडी है। ये देखिए, तो गूंदने के बाद आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी पराठे जैसी है। अब इसकी फिलिंग की तैयारी करते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी पनीर को इस तरह से ग्रेट कर दिया है। मसाले में मैंने डाला है एक चम्मच जितना धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा गरम मसाला, आधा चम्मच जितना चाट मसाला। इन सारे मसाले को इस तरह से मिक्स कर देना है तो हमारे पराठे की फीलिंग रेडी है। अब हम Paratha गूंदेंगे। तो इस तरह से बड़ा लुआ लेना है हमें पराठे का और उसको अच्छे से राउंड शेप में बेल देना है। बड़ा ही हम Paratha बनाएंगे, आप चाहो तो कोई भी शेप में पराठे बना सकते हो। मैंने यहाँ पे राउंड शेप में Paratha बनाया है। अब हमारी पनीर की फिलिंग इस पर स्प्रेड कर देंगे। हाथों से अच्छे से स्प्रेड करके फिर इस तरह से हम इसको राउंड राउंड शेप में करके और पराठे को इस तरह से हम बेल देंगे। इस तरह से बेलने से और इस तरह से बनाने से जो हमारी पनीर की फिलिंग है सारे पराठे में इक्वली स्प्रेड हो जाएगी। और Paratha मैंने यहाँ पे बेल कर साइड में मैंने यहाँ पे तवा भी गर्म करने रख दिया है और मैंने ये Paratha घी में ही सेका था। दो दो मिनट बस हमें आगे पीछे सेक लेना है और हमारा Healthy Paratha रेडी। मैंने इसको सर्व किया था दही के साथ। आप ketchup या धनिया पुदीने की चटनी के साथ भी इसको एंजॉय कर सकते हो। तो मेरी ये दो पराठे की रेसिपी आपको kesi lagi मुझे comment में ज़रूर से batana। Like share and subscribe करना मत भूलना। Thank you.